कला और संस्कृति के माध्यम से कई देशों के बीच आपसी रिष्टों को मजबूत बनाने के लिए उत्तर भारत की फिल्म सिटी के नाम से मश्हूर नौइडा स्थित मारवा स्टूडियो में तीन दिवसिये चल रहे दो से चार मई तक आठवा ग्लोबल फैशन एंड डिज घोश अंबाजडर ओफ स्लोवेनिया जोवियर पॉलिनिच अंबाजडर ओफ पीरु गैब्रियल पी सिनिम्बो हाई कमिशनर ओफ नामीबिया अनहत भुलर मलोत्रा ने अपनी उपस्थिती से कारिक्रम की शोभा बढ़ाई फैशन शो में अलग-अलग देशो की संस्कृती से प्रभावित परिधानों को खुबसूरत तरीके से पेश किया गया जिसमें इंडो आर्मेनिया ग्रीस बेलारूस पीरू सलोवेनिया आदी देशो की खुबसूर्ती को फैशन शो में दिखाया गया बता दे कि मॉडल्स ने रैम पर अपनी खुबसूर्ती और टैलेंट का जल्बा बिखेरा साथ ही समा में चाट चान लगा दिये कारिकरम में मौजूदा अतितिगर्ण द्वारा इंडो नामी बिया फिल्म एंड कल्चरल फोरम का पोस्टर लॉंच किया डॉक्टर संदीप मारवा ने सभी लोगों का शुक्रिया अदा किया और कहा फैशन केवल परिधान तक ही सीमित नहीं वहरहन सहन, चाल धाल, बोल चाल, लोग प्यवार, मेकप, फिनिशिंग आदी रूपों में फैला हुआ है वहां मौझूदा आतिथिगर्ण ने भी स्टूडेंट्स और डॉक्टर संदीप मारवा द्वारा किये गए कामों की खूब प्रश्चन साकी इसी दोरान कारिक्रम में आये आतिथियों को उनके देश के कुजीन भी चखाए गए कारिक्रम के दूसरे हॉल में A.A.F.T. स्कूल अफ इंटीर डिजाइन के स्टूडेंट्स द्वारा फर्नीचर एग्जिबिशन लगाया गया जुसमें एजिप्ट, नाइजीरिया, पीरू, हंगरी, वियतनाम, मरोको, सर्बिया, घाना, इतली आधी देशों से प्रेणा लेकर खूबसूरत प्रदर्शनी लगाये गई साथ ही फैशन कम्यूनिकेशन स्टूरेंट्स द्वारा कॉफी टेबल बुक एग्जिबिशन लगाये गई कारिक्रम में उपस्ते तथितिरगन को डॉक्टर संदीप मारवा द्वारा फेस्टिवल मुमेंटो देकर सम्मानित किया गया जोटेड प्रदिगा ल dezeकिर एरह किया। दिरेट हैं को क्या आएक्ट्र स्टूरेशशन लोगान पुलिचर यह we also honoured His Excellency地方 the university High Commissioner of Natalia with the Patronship of the Indo-Namibia Film and Culture Forum and I'm very happy today that we are almost now covering 75 museums which I will be heading to develop and produce relations between India and all these countries Gabriel was the name of the High Commissioner of Namibia I am participating here for the first time, really quite excited to be here. We have seen great things in terms of fashion and design. Moving forward, our interest is to look at how we can collaborate in terms of getting some Namibian students to come and gain some skills and knowledge here and also collaborate on many other aspects. Thank you so much for being here. My name is Matea Vodepoš and I am ambassador of Slovenia to India. What was your experience at India? It was a very, very pleasant surprise and I think the students showed a lot of imagination how to connect our culture and the characteristic of country with the fashion, with furniture. So it was a big joy for me today. Which part of your event was the best one? Well, you know, it's the same question as asking which child of yours you love the most. So I liked all three sections. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.